तो दोस्तों लावा लॉंच करने वाला है अपने फर्स्ट एवर 5G फोन को इंडिया में 9 नवेंबर को और एक्सिदेंटली लावा की ओफिशल वेबसाइट पे लावा के इस 5G स्मार्टफोन को अब लिस्ट कर दिया गया है इसका नाम होने वाला है लावा अगनी 5G और गया इसकी प्राइसिंग रखी गई है और इसकी फर्स्ट लुक भी यहां पे निकल के आगी है मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं इस वोट दलावा अगनी 5G इस गई तो लुक लाइक इस स्मार्टफोन में हमें एक मिडिटेक देमिशिटी 810 प्रोसेसर देखने को मिलेगा 90Hz रिफ्रेश रेड़ पंचोल डिस्प्ले देखने को मिलेगी 5000 mAh की होगी बैटरी 64 Megapixels का होगा Quad rear camera setup अब इस camera setup की बात करें तो 3 cameras तो में यहां पे बड़े वले दिखने मट साथ में एक चोटा सा camera भी अविलेबल है वेदर और नोट इस 4th camera और यह एक अलग sensor है यह आने दिनों में हमें पता चल ही जाएगा साथ में Android 11 हमें out of the box देखने को मिलने वाला है एक dedicated game mode होगा इस smartphone में और near stock Android experience आपको इस smartphone में वैसे देखने को मिलने वाला है प्लास्टिक फ्रेम होगा और रियर भी smartphone की प्लास्टिक की ही लग रही है बट स्टिल अच्छी खासी यहां पर एक build quality smartphone से हम expect कर सकती है IPS LCD पैनल के यहां पर होने के chances हैं because side mounted fingerprint scanner हमें लावा अगनी 5G में देखने को मिलने वाला है नीचे की तरफ अगर आप देखो तो device का speaker देखने को मिलता है USB type C charging port है साथ में आपको देखने को मिलता है device का microphone और 3.5 mm headphone jack हमें नीचे की तरफ देखने को मिल जाता है pricing की बात करेंगा इस तो as I mentioned earlier 19,999 इसकी pricing रखी गई यह बट हो सकता है कि यार यह smartphone हमें कुछ कम pricing में इंडिया में देखने को मिल जाए तो guys अभी के लिए इतना ही लावा अगनी 5G आपको इंडिया में 9th November को देखने को मिलने बला है और अगर आपको वीडियो पसंद देखने तो वीडियो को शेर करना मत भूलेगा अगर आपको वीडियो पसंद देखने तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा मिलती है फिर से एक और नई वीडियो में तिल देन खुश रही है बात रही है पलते पूलते रही है God bless you all Peace Jain